हम अपने यूनिट टू पर आगए ऐलोकेशन ऑफ रिसोर्सस मतलब फेक्टर्स अप्डक्शन की बात दो रही है यहां पर तो उसके अंदर पेला हैड है स्ट्रेज पर अज्वल्भ आएड आएड हमने वैसे ले ले लिया कि माइक्र लेवल पेक इंडिविज्वल लेवल पेजितना मैंक्रों में और शीद इसे एक लौनी को जितना मैं बड़े परमान पर देखो मैक्र इकनो अग्नोमिक्स जिन जो consumers goods को consume करते हैं consumers goods कौन से होता है जिनको consumers consume करते हैं ठीक है और producers goods भी होते हैं जिनको businesses consume करते हैं ठीक है न एक business ka output दूसरे business ने बीट हो सकता है जिसका काम है construction machinery बनाना वो construction machinery को यह consumer तो घर भी उस करेगा नहीं आटा दाल करने के लिए है yeah call news करेगा दूछा बिसने इूज्स करेगा मीलिटिंस बनाने के लिए तो वह building scale जाएगी तो वह building's क्यों कि यो real state industry वह would बने गरह रहे है वह हुपर पिर वह Plan nove फिर वह क्यों फ्लाइच को बेचिंगे बनता है right so goods are either consumer goods or producer goods producer goods जो हो मतलब B2B होते business एक business दूरे business को sell करता जबके consumer गुड जो है business एक consumer को sell करता है तो B2C होते है ठीक है अच्छे जी एक एकनॉमी वे तीन actors हमने बहुत दफ़ा दोरा लिए आपात households जैसें को इकनोमी को देखने का अंदास और इकनौमी के अंदर किन गुड्स और सर्विस को प्रोड्यूज के जाता है जैनरली आपकर services होते हो खोना गुड्स भी हो सकता है, education industry बाइब अगर रहते हो आपकी श्टेशन ली होती है आपकी वो devices जो के education में काम में हो खर रहा कर होगा फूड खाना पीना सब शामिल है फिर पहनना एपरेल वगरा और अक्टिविटीज एक अंदर जाहर है एक एक अंदर हाउस होल्ड है उन हाउस होल्ड को किसी ना किसी माइंड फ्रेश करने के अक्टिविटी भी जरुड़त होती है ना लेट सब्सक्राइब डिया डिमांड इस अदर अगर कोई अगर कोई होलेडे देस्टिनेशन बनी वे तो वहां जाकि अपना जना दिल वह लाएंगे अपना च्छुटिया मनाइंगे राइट सो रीक रेशल अक्टिविटीज की भी रिकार्मेंट होती है एक नौमी के अंदर इक अंदर इक अंदर को तो उसको भी प्रोड्यूस करते हैं अब रीक रेशल अक्टिविटी प्रोड्यूस करने का मतलब यह नहीं है कि इजात करने नहीं नहीं अगर एक अच्छा सी साइड है वहाँ पर हट्स वगरा बना दिये एक सी फ्रेंट पे और उस जगा को ऐसा कर दिया मतलब से क्योर कर दिया वह कि एक अदिये और बनाने जोना पर तो इस तरह से जो भी आपने वह फैसलेटी बनाई वwen कि से रेशले प्रोड़ीट की तो इस ऊड़ीर करने वाले का नहीं बुस्क्राइब लीज सब्सक्राइब वह पिर किन को मिलती है वह सब्सक्राइब यह लिए इतने के टिगरी की याद रखने के लिए और भी हो सकते हैं बेश्टर काटिग्रीज बन सकते हैं लेकिन याद करने के लिए बेसिक बेसिक मैंने लिख दी हैं आपर क्योंकि इसका एक निमॉनिक बन रहा था हमारा दा फर्म जो कि हम बार बार डिसकस करते आए हैं करते रहेंगे टी एच इफ ए आर एम उके शेक नॉमी में इन गुट्जन सर्विसेस की या इस तरहां के गुट्जन सर्विसेस की रिक्वार्मेंट होती है इंडिविजूल्स को हाउसोल्ड्स को कि यह प्रोड्यूस हो यह कौन करते हैं यह पर गौर्वर्मेंट भी कर सकती है तो गौर्मेंट जब यह फराम करते हैं तो इसको करते हैं एकनॉमिक शिस्टन पूरा ऐसे चलता है तो इस तरह से गुट्जन सर्विस्ट्री प्रोडक्शन के अंदर क्या क्या चीज़ें बीच में आती है वह हाउसोल की करके के किरदार है कंशुमर का कीरदार नियुक्त सर्फनिका वह वरकर इस भी थी तो हैना या तो अपना विजने से उनका अंट्रप्रिनरुर की सुरत में या पर किसी लेबर हाथ़ झार तो जाके काम करने वह हैं उसके बदले कोई दूसरी जीत व्यल्य की ले रहे वह पहले बार्टर सिस्टम होता था कि अगर एक इनसान घर से निकल के मिसाल के तौर पे बेसिक मिसाल ले तो मचलिया पकड़के ला रहे तो अपना टाइम मचलिया पकड़ने में लगा दिया तो म।क्ति तो मचलिया ले सकता है या उसको कुछ और चाहिए तो मचलिया ले सकता है ले सब्सक्राइब करने के लिए तो उसके बहुत से लोग करते हैं इंकम कमाते हैं फिर उसको स्पेंड करते हैं फिर अपने जरूरत के अपनी वांड की चीज़ लिए लेते हैं तो जो उन्हों अपने वांड की चीज़ ली वो भी किसी और ने प्रोड्यूस कियोगी तो जिसने प्रोड्यूस कियो वह भी अपने तवर पर कही होँगा तो मिसाल के तरफ यह जिसने फर एक्सामल वीट को कंजूम किया यह खुछ जा कि शद्लक्डियां प्रोड तो उस एकनॉमिक सिस्टम के अंदर आपकी प्रोड़क्शन होती है प्रोड़क्शन और डिस्ट्रिबूशन होती है और उसके दरम्यान जो है कोई कमाता है और खर्च करता है तो इंकम का भी टॉपिक इसी के अंदर खुलता है एकनॉमी एक पूरे तोर पर क्या करती है प तो बहुत सारों किये डिस्टिबूट उनको करते हैं इनकी वॉंट भी और विलिंग भी हैं मतलब जो डिमांड कर रहे हैं उसको एक्चुली उनको डिस्टिबूट करते हैं ठीक है एक एकॉनमी यह करती है मैकरोग्णोमी जो है उसके परमीटर्स बहुत वसी हैं बहुत वाइड है पूरी उक्रामी को देख रहे जिसमें तमाम सेक्टर शामल है जो दपाम में भी लिख है न सारे वो सारे बिस्टिबूट जया में थे न थेंगे न तो पूरी मैकरोग्णोमी जो इन सब का आउट- सेक्टर ने भी किया एजुकेशने से फूट सेक्टर एप्रल सेटर डीक्रेशनल मेटिकल सेक्टर ठीक है तो इन सब मिलके इतनी वैल्यू प्रोड्यूस की पूरे मुल्की जीडीप गया और जीडीप अगर पूरे मुल्की फूट प्रोड्यूस करता है मतलब सिर्फ और सिर्फ जमीन का निकला हुआ यह बिल्कुल नेश्रल सोर्सेज जो अख़स हुआ है सिर्फ उस सेक्टर की बात करें तो आप और माइक्रो लेवल पे चले गए उसके अंदर भी स्पेस्टर एक बिजनिस की बात की कि मिसाल के घिए और मैक्रो पूरी एकनॉबर से लीटैर सेथा थे लिए ॉसमें से मिल्क देर ना चाहते हैं और मश्यांने की सिफ एक इंडस्ट्री है जिसके अंदर बहुत सारे मिल्क बिजनेसे हैं तो सिफ एक इंडस्ट्री की बात दो लिए that's micro level macro की नजर से दिखाई है बहुत माइक सही है तो micro में चीज तसवर करना आप लोग बारल micro economics focuses on studying the decisions and behaviors of economic agents with respect to specific markets आपके जो economic agents हैं उनको अगर आप उनके decision making को household firms और governments इनके decision making को specific market को लेकर आप देख रहे हो तो वो वाली study economics आपाट है लेकिन कौसी economics आपाट है मिसाल के तोर पे कि एक producer है जो car manufacturer है बारबार मिसाल देना car manufacturer की कि वो अपनी prices को बढ़ा रहा है या वो अपनी labor को cost अपनी cost cutting की वाई से labor को कम हटा रहा है ठीक है न तो इससे क्या-क्या impact होगा तो वह specific sector की बात हो रही है that's microectomics ठीक है अगर आपके consumer है जिन होने मिसाल के तौर पे कोई specific product है वो किसी की ऐसे मुल्क से आ रही है जिसके साथ security जिसके साथ मतलब अच्छी टाइज नहीं है तो उस specific मुल्क की प्रड़क को बाइकाट कर रहे है अगर वो मिसाल को तरुब तो यह पूरे आपके पूरे पहमाने के उनके बहुत सारी चीज़े यूज करता है उनके consumer preference change होगे कि अब इसकी यगा हम कोई और चीज़ खरी देंगे तो वो जाना ओफ्लाइन वो ओंसाइड एडुकेशन की या ओनलाइन एडुकेशन को प्रफेंस करना शुरू होगे तो एक सेक्टर में रहते हुए बात करना consumer के इस चेन को तो वो microeconomics का बाइट है clear है तो in microeconomics the attention is on the smaller scale interactions and decisions that shape individual markets for instance one might investigate the factors influencing the demand for a specific product or the impact of changes in production or particular industry for example आपकी specific product की demand है ठीक है ना कोई ऐसे factors किसी भी आपकी आपकोई product change करते है मिसाल के तौर पर है रेल स्टेट मार्केट है मतलब घरों की मार्केट है घरों की मार्केट को लेकर अगर घरों अगर इंट्रस्ट रेट्स यह होते हैं तो डाइक रेल स्टेट को अफेक्ट करेंगी टेकर इसके अदर टोपिक्स एसके पूरे मुलक की उप्लाइमेंट लेवल पूरे मुल्क की जीडीपी तेके ना आपके मुलक का इंट्रस रेट क्या चल रहा हैं इंट्रस एट्स वो करता है कि Central Bank जो इंटरस्टेट करता है तो उसी इंटरस्टेट के बलबूते पर पूरे मुल्क का इंटरस्टेट होता है कि कोई भी कुछ बौर्यू करेगा तो उसको कितना इंटरस्टेट देना पड़ेगा जैसे फिल वक्त कराची के अंदर काईबोर जो चल रहा है वो 20% प्लस चल रहा है 20% का मतलब ही हो गया कि उससे उपर ही बैंक से किसी को अब उदार मिलेगा तो इंडिविजियल कंजूमर को जो इतना महंगा उदार मिल रहा है कि उसको मिसालतर पर एक करोल रूपर उदार लेता है तो पूरे साल के एंड में उसको बीस लाक रुपे सिफ सूथ के देने पढ़ेंगे उसपे इंटरस देना पड़ेगा इस सो बिक कि वो डिसींग चेंज करता है नहीं यार माभी उदार में ले सकता है इस गनी बेरी एक्सपेंसिट अमेह रही है तो उसने जब नहीं लिया उदार तो उसको उस उदार के वैसे से जो करना था वह नहीं ले रहा है तो पर चेसे में फर्का गया तो मेंकरोक केन सब्सक्ता है और माइकरोपी फर्का तो करते हैं तूचल बंक दूब दृट्टे संब्सक्राइं करते हैं ठीक है उसी के इंटर्यक्शन की बहुत शारी मिसालें नीचे दी वे या पढ़ लोगे सब जैसे कि the कि एक सेक्टर में कुछ ना कुछ दिमांड कम हो गई तो एक सेक्टर में दिमांड कम होने का मतलब है उसका जो impact है वो पूरे मुल्क की demand पर आए गई न क्योंकि तमाम sectors की total demand बन के total ही तो पूरे मुल्क की demand होते हैं तो किसी भी एक sector से demand कम होने का मतलब micro economic demand कम होने का मतलब पूरे मुल्की macro economic के अंदर GDP के उपर फरका सकता है तेक है इसी तरह की से आपको ये समझना है कि किसी individual product के prices क्यों बढ़ना है पेट्रोल के prices क्यों बढ़ना है ये चलो petrol के prices नहीं आपके घर तक कोई सबजी fruit आ रहा था उसके prices क्यों बढ़ना है आप यह समझना जाता है अब सिफ सबजी प्राइस बढ़ना तो एक microeconomic analysis है कि सब्सी फूट के प्राइस क्यों पढ़ना है, food के price बढ़ना है, तो यह microeconomic analysis है, लेकिन इस analysis का तालग macro condition से भी तो है, कि आप पहले दिखोगे न किया ऐसे food के price बढ़ना है, या overall economy के बढ़ना है, पता चला, overall economy के बढ़ना है, क्योंकि petrol एक ऐसी resource है जब पूर economy में use होती है, petrol इतना महँगा हो गया कि transportation बहुत महँगा हो गया कि वज़ा से पूरे मुल्क में inflation आ गई, जिसकी वज़ा से अपका food भी आपको महँगा पढ़ ला है, clear हुई, so आपको microeconomic condition को समझने के लिए भी कभी-कभी macroeconomic condition को समझना पढ़ता है, clear? तो interaction है दौनों का अपस में, फिर reduction in output in the car industry, अगर car industry के output में कि manufacturing के अंदर reduction हो गई, उसको समझ रहे हैं, अब यह micro level की बात हो गई, क्यार automobile industry है, उसके अंदर कर manufacture कम हो रहा है, कम गाडियां manufacture हो रही है, तो उसकी क्या वज़ा, पता चला कि वज़ा यह है कि macroeconomic conditions, SUV यह है कि dollar बहुत expensive हो गया आपके लिए, और dollar expensive होने का मतलब है, जो import किये जाते थे parts सारे, अब वो parts बहुत expensive होना शुरू हो गया, तो car manufacturing company cannot handle their cost that way, तो वो बनाई नीदी जादा, अब वो जब नहीं बना रही जादा, तो फिर लोगों को भी निकालेंगी, तो एक automobile industry से लोगों का unemployment होना, तो एक micro economic condition है, लेकिन लोगों का unemployment होने से पूरे मुल्क के unemployment level के उपर add तो होगा न, तो macro economic impact भी है उसका, clear हो रही है, फिर एक मिसाल और है बड़ी, अच्छी दो मिसाले, मुल्क के अंदर income tax अगर बढ़ जाता है, तो लोगों की disposable income घट जाती है, disposable income होती है, after tax income, तो एक इंसान है, जिसकी after tax income, मतलब पूरे साल की उसकी जो न, 50,000 dollars income थी, और पहले tax जो ताम पहले उसको इसको 10% दिना पड़ता था, 5000 dollars तक, तो उसकी disposable income 45,000 dollars रह जाती थी, ठीक है, और उसी के basis पे वो buying decision कर सकता है, disposable income वो income जिससे जो tax करने के बाद हो, एक इंसान है, अ बढ़ अब ये 45,000 dollars के अंदर से इसके समय लो 30,000 dollars तो खाने पीने में खर्च हो जाते हैं, और पिर 10,000 dollars और बागी चीज़ों में खर्च हो जाते हैं, पांच जार डॉलर जो एक्स्टा बचते हैं, उससे वो गाड़ी खरीदने का कोई decision लेता है, अब मिसाल के तोर पे अ पाने पीने वगरह में चले गए, और 10,000 dollars के और चीज़ों में चले खर्च है, तो गाड़ी के लिए पैसे नहीं बचे, तो गाड़ी खरीदने का decision खतम होगा है, उसका, because increase in income tax at macro level, resulted in lesser income of an individual, and that individual is not buying the car right now, ठीक है, तो micro economic impact होते है, पिर एक और higher interest rates हैं, अगर, central bank ने interest rates को ज जादे interest rates का मतलब borrowing cost बढ़ गई, लोग borrow करेंगे तो उनको बहुत expensive पढ़ ला है borrow करना, जो borrow करना expensive पढ़ ला है, तो borrow करना जो खरीदने वाले ताब वो नहीं खरीद है, क्यों क्यों बढ़री नहीं करते हैं, सही है, जी, तो यह micro micro का आपस में, एक interaction दिखा है, ripple effect का यहा बड़ी wave देगा, उसके थोड़ा दूर वाला और चोटी wave, थोड़ा दूर वाला और यह ripple effect होता है, तो पत्थर जहां पड़ा है, सिर्फ वहां पर effect नहीं आएगा, उसके immediate तो बड़ा impact आगा, लेकिन होते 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 हर impact का एक अपना impact भी होगा, तो होते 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 का pyramid, glasses का pyramid, पहला वाला पोर करोगे, वह overflow जागा, तो अगलों को flow करेगा, फिर वह सही जैसे एक fountain work कर दिये, so ripple effect भी होता है, एक क्यों पर impact आने से अगलों तक impact पहुचना, तो microeconomics का, microeconomics पर, microeconomics पर ripple effect है, या trickle-down effect है, decision makers in microeconomics and microeconomics, अभी आप पढ़हेंगे तो हो households, firms, और government, ये तीन है, जो कि decision maker है, उनका microeconomics decision making और microeconomics decision making किस किस तरा कि हो सकते है, households की बात करते है, तो household, consumer के तो पर बीए एक किरदार है, household का, घर के अंदर बैठावा तो consumer है, मतलब घर के अंदर बैठावा तो consumer है, बाहर भी consumer है, अब अपनी personal life में consumer है, वो लेकिन, करने यह वह कए कुछ कमाता है उस कमाफ कमाफ कमाव में से कचछक्र करता है और फिर देल और शहता फिर्पर करता है जरूरी भी नहीं कर लिए करले और जरूरी ने कुछरबी करें उसका सबी कंज्यूम कर जाहां 502्, Protea स्वे सब्सक्रें कARS बारें सेंट करता है वहां बॉर्विंग कोस्ट एक तरफ महेंगी है तो दूसरी तरफ सेफ करने वे रिटरन जाद है तो वह बैंक में पैसा जबा कराएगा उसको लगेगा पैसा जादा है कितारा क्या एक इक उसका है उनको लो प्रायश से चाहिए होती है रिटार मतलब पैसा और रिटरण अच्छे से चाहिए रहा हूं सेविंग्स लेमी और अगर एस वर्कर देखे तो उनको अच्छी वर्किंग कंडिशन में ज्यादा पे चाहिए होती है कि अच्छे वर्किंग कंडिशन हो ज्यादा पे मिले वह यहां सोल्ड ठीक है ना तो वह किसी का इंप्लॉई भी बन सकता और खुद अंट्रेप्रणोर भी तो एक वर्कर ही है ना अंट्रेप्रणोर भी बन सकता है क्लियर है तो सारे हाउसोल्ड के माइक्र एक्क्नॉमिक करदार है मैक्र एक्क्नॉमिक लेवल पे इनकी बात किस तरह इनके इनको लेकर क्या बादिशन मेकिंग है वो पर्सू करते कि अफोर्डबल जैनरली कही नहीं भी जाए अफोर्डबल प्राइसे दो यह भी अगर जैनरली देखा जाए तो मैक्र नामिक लेवल का लग रहा है बहुत जादा फर्क मैंने करने की कोशिश के इतना जादा मतलब फर्क बन नहीं पार रहा था लेकिन फिर भी आप लोगों को समझाने के लिए कि माइ नहीं जाएंचे लिए तो मैक्रोशन सोच रहा रहे हो जहां पर यहां पर सब अच्छा-च्छा हो रहा हूँ वह यह चाहेगा तिए स्क्टर अगर चाहर रहा है वह छीज तो मैक्रोशन प्रम उसको देख लो तो फर्म अपनी मार्कित में रहता है पौफिट माक्सिमाइस करने जाती है जो बिजनस वो कर रही है और ओवर ओल वह इसी इकडावी में रहना चाहती है डिसीजिजिएन लेना के वहाँ पॉस्टर जाती है अपर वह स्टेबली बिजनस कंड़क कर सके जहां पर उनकी प्रोड़क्ट की डिमांड हो जहां पर उनको इसके लेबर मिल सके इस मेरे पाप पैसा एजन इंवस्टर में चाहता हो कि मिसाल के दूर पर जर्मीन निवें इन्वेस्ट करूं ठीक है तो लोगो लोगो लेकर कुछ एक्सक्ट करना कर सकता हूं वगरा वगरा टैक्स रिट वह तो वह एक और और फेक्टर रोजागा और फिर किस स्प्रेश इस वह एक सेक्टर पर करना चाहता है तो देखेंगे एक प्रोडूइसर की नजर से देख रहा हूं गवर्मेंट्स का यूज्वल रोल तो मैक्र नॉमिक होता है लेकिन वह मैक्रोग्नॉमिक भी तो सकते गवर्मेंट्स के अपने भी तो कुछ बिसनसे जो सकते हैं को उस चीज को यूज कर सकता है उन रोड्स को यूज कर सकता है और गवर्मेंट्स के लिए काम करते हैं तो कम प्राइस पर उसको फ्यूल और सब कुछ मिलेगा तो वहां पर कोई भी बिसनस फिर खोलना चाहिए अपना तो और बैतर तरहीं से क्योंकि सब को सेम स्टार्ट मल करता है अपने इसाब के मिजली के पैसे चार्ज कर रहता है और गवर्मेंट कुछ रगलेशन लगाती है बट वह हम आगे एकनोमिक सिस्टम में देखेंगे तो गवर्मेंट का माइक्र एकनोमिक लेवल पर रहते हुए क्या बात है वह सकता है किसी गुद्स इंसर्विस की प्रोडक्शन में खुद इंगे जो गवर्मेंट अपने खुद के अपने खुद के एजुपेशन इस्टिट्टीट तो अपने खुद की कोई जैना फूड और राइस मैनिफेक्शिंग कंपनी जो गवर्मेंट के अपनी अपनी है मतलब वह जैनल पब्लिक की है कि उससे या तो उसी कंपनी के अंदर रिइंवेस्ट होगा या फिर वह गवर्मेंट के पॉकेट में जाएगा और गॉर्मेंट उस जमा किये पैसे को किसी और जगा पर लगाएगी लोगों के वेलफेर पर फिर गवर्मेंट का माइक्र नामिक लेवल पर क्या है वह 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 होगोर्मेंट लेगाल है लेकिन शक्तियुके लिए व्योंति वचल गाती है तो प्रिच्टर को फर्ली सेइस earthly मेंने फिर जाहा विवहर्मेंट कुछ या तो किसी और गनामिक है नामसे मेल्भी तोलन की सक्टर को आगे सब्सक्ति करते हैं माइक्रो लेवल पर किसी एक विसाल के तरफ एल्थ इंडस्ट्री है अगर वह प्राइविटाइज देगे हॉस्पिटल फ्राइवेट खुल सकते हैं लेकिन उस प्राइवेट ऑस्पिटल के अदर गौर्मेंट के रेगुलेटर की तरफ से रेगुलेशन से कि पाइ को से तो गौर्मेंट एगुलेशन लगा सकती है ठीक है प्राइवेट सेक्टर के उपर और अगर मैं एक मैक्रो लेवल की बात करूं तो गौर्मेंट साथ है ओवर एकनौमी बड़ी रोबस्ट यहों बहुत अच्छी ग्रोइंग एकॉनमियों अनिप्लाइमेंट लेविल इस परसेंट इंफलेशन है वह बड़ा हो जाता है एकनौमी का फिर बहुत ही लो एंट स्टेबल इंफलेशन वाली इंफलेशन हो टेक है और वह इंफलेशन भी उसके पीछे क्या थेहरी है क्योंकि यूमन जो है अपने आपको ग्रोथ में देखना चाता है मोटिमेट होन कर रही थी कुछ लेबर टाइब जॉब थी कुछ लेबरनवा आपके अगले साल भी यही सेल्ड रहोगी तो मोटिवेशन नहीं होगी काम की अगर पूरे मार्केट के अंदर कोई भी चीज भाइंगी ना हो आपको ये यकीन दिला जाए एक डबल लोटी नहीं नहीं हुई एक स्कूल की फीस महेंगी नहीं कुछ भी महँगा नहीं हुआ पैट्रोल कुछ भी महँगा नहीं हुआ तब आप राज जी इस पर तब भी आप क्यार चलो मेरे को मुझे कोई ग्रोथ हुई हाला कि मार्केट के अंदर हो सकता है डबल रोटी भी सो रुपे से एक सो पांच रुपे की हो गई हो तो पांच परसंट का भी सैली में खैली इंक्रीज है कंजम्शन जहां करोगे वह सब भी तो पांच परसंट सब पर जा चुकी सही है तो ऐसा नहीं हो लेकिन ऐसा होना फिर बहतर है ना होने से कुछ ना होना अगर तो जो डबल लोटी बेच रहा उसको भी कोई फाइदा नज़र नहीं आ रहा है यार सौ की विक्रिये तने आप म क्रोथ करने के देने के लिए वह अपनी डॉटी महेंगी करेगा तो उसने 105 कर दी डॉटी के प्राइस और लेबर की प्रेस को पच्पान अजार कर दिया सब खुश है अला कि एकनामी वैसी की वैसी है सिर्फ ड्राम में बाजी है लेकिन अगें कि बहुत ही सिंप्लिफाय क ही हो तो वह उसका अंदर इतना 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 फ्लैट नहीं होता है जितना मैंने सिंप्लिफाय करके समझाए लेकिन ओवरॉल कॉंसेप्ट यह पीछे गवर्मेंट का के स्टेबल इंफलेशन होनी चाहिए क्योंके लोग ग्रोथ देखना चाहते हैं